A very warm welcome to Unlearning पाठशाला। एक बार हम फिर से हाजिर हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जो NEET में पूछे जा चुके हैं। पिछली वीडियो में जैसे आपने देखा था NEET 2019 के क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए थे। दो क्वेश्चन आए थे NEET 2019 में। NEET 2018 में भी वही केस रहा है, दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, which one is a wrong statement. देखिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि रॉन्ग स्टेटमेंट हमें यहाँ पे पहचाननी है। एग्ज़ाम में यही गलती हम जनरली कर देते हैं, क्वेश्चन अच्छे से नहीं पढ़ते हैं और बस जल्दीबाजी में आंसर गलत कर देते हैं, आता हुआ आंसर भी हमारा गलत हो जाता है। तो रॉन्ग स्टेटमेंट हमें पहचाननी है। एक एक करके स्टेटमेंट पढ़ते हैं। पहली स्टेटमेंट क्या है? The electronic configuration of nitrogen atom is, ये उन्होंने कुछ बॉक्सेस में कुछ बना रखा है। ठीक है, इसको देखते हैं अब हम। तो इसको थोड़ा सा हम सॉल्व करते हैं इसको हम। तो वन एस में टू इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं आपको, टू एस में भी टू दिख रहे हैं और टू पी में थ्री दिख रहे हैं। बट टू पी में देखो वहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन की जो स्पिन है, अगर मैं यहाँ पर टू पी अगर मैं ड्रॉ करूँ आपके लिए तो इस तरीके से वो उन्होंने बना रखा है, दो ऊपर की तरफ स्पिन है और एक नीचे की तरफ स्पिन है। तो अब यहीं से हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाना चाहिए कि ये किसको करस्पॉन्ड करना चाह रहा है। यहाँ पर ये एक रूल हमने पढ़ा हुआ है, Hund's rule of maximum spin multiplicity. क्या है? Hund's rule of maximum spin multiplicity. क्या कहता है ये रूल? कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं उनकी जो स्पिन होनी चाहिए वो पैरेलल होनी चाहिए, कि जिससे उनकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या हो सके, मैक्सिमम हो सके। स्पिन मल्टीप्लिसिटी का मतलब यही है कि जो उनका स्पिन का जो सम हो वो मैक्सिमम हो जाए। अगर हम सपोज लेट से इसको हम प्लस हाफ मान लेते हैं, वैसे ऐसे कुछ ज़रूरी नहीं होता है, हमने इसको मान लिया प्लस हाफ और इसको हमने मान लिया माइनस हाफ। तो ओवरऑल अगर हम देखें यहाँ पे, अगर हम टू पी के लिए जो क्वेश्चन में जो गिवन है वो कितना हो गया, प्लस हाफ, फिर से प्लस हाफ और फिर कितना हो गया माइनस हाफ। मतलब ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए, तो ओवरऑल कितना आया हमारे पास, सिर्फ प्लस हाफ। बट अगर हमारे पास टू पी की जो वैल्यू है वो अगर इस तरीके से होती, सपोज हमारे पास इस तरीके से दी जाती, तो इस केस में अगर हम निकालते टू पी के लिए वैल्यू तो हमारी कितनी हो जाती, देखो प्लस हाफ, फिर से प्लस हाफ और फिर से प्लस हाफ। इसका मतलब कितना हो गया, प्लस थ्री बाई टू। तो इसका मतलब ये वाला मैक्सिमम स्पिन मल्टीप्लिसिटी है। तो तभी हम कहते हैं कि जितने भी हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं they should have parallel spin. तो electrons should have parallel spin.
तो इसका मतलब यहाँ पर क्वेश्चन में पैरेलल स्पिन नहीं दी थी। अगर पैरेलल स्पिन अगर नहीं दी थी तो इसका मतलब पहली स्टेटमेंट क्या हो गई, हमारी रॉन्ग हो गई। दोबारा से क्वेश्चन पे देखते हैं कहाँ है। तो पहली स्टेटमेंट हमारी क्या हुई, रॉन्ग हुई। क्वेश्चन में यही पूछा था which one is wrong statement, तो ये क्या हो गई, हमारी स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई। फिर भी हम सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट भी एक बार देख लेते हैं। An orbital is designated by 3 quantum numbers while an electron in an atom is designated by 4 quantum numbers. एकदम सही बात है। ऑर्बिटल को अगर हमें कभी भी अगर हमें डिज़ाइन हमें करना है वहाँ पर हमें, तो हमारे पास तीन ही ऑर्बिटल्स होते हैं। कौन कौन से, अगर मैं आपको बताऊँ, ऑर्बिटल के लिए हम एन, एल और एम का हम यूज़ करते हैं। सपोज जैसे हम टू पी की ही बात कर लें तो सपोज टू पी एक्स अगर हमारे पास है ये वाली चीज़, तो अगर यहाँ पर अगर हम देखें तो जो ये टू है ये किसको करस्पॉन्ड कर रहा है, एन को, पी किसको करस्पॉन्ड कर रहा है, एल को, और जो ये एक्स लिखा है ये क्या है तुम्हारा, एम है। बट जो इलेक्ट्रॉन जो होता है उसमें चार क्वांटम नंबर्स हो जाते हैं। तो अगर हम इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करें, इलेक्ट्रॉन में चार क्वांटम नंबर होते हैं, कौन कौन से, एन, एल, एम और ये एस। एन, एल, एम तो पता ही लगाना पड़ेगा ऑर्बिटल में है। और फिर ये एस क्या बताता है हमारा, स्पिन, जो पहली स्टेटमेंट में जो था, पैरेलल स्पिन है या कैसी स्पिन है, प्लस हाफ लेना है, माइनस हाफ लेना है। तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन में कितने चाहिए, चार क्वांटम नंबर चाहिए। तो इसका मतलब वो सेकंड स्टेटमेंट सही है बट रॉन्ग नहीं है, क्वेश्चन में तो रॉन्ग पूछा गया था। थर्ड स्टेटमेंट को देखते हैं, क्या दिया गया है कि टोटल ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम जो है इलेक्ट्रॉन का एस ऑर्बिटल में वो ज़ीरो होता है। ठीक है, चलिए सबसे पहले वो देख लेते हैं हम अपना कि ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है हमारा। उसका जो फॉर्मूला होता है ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, अगर हम बात करें ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा root of L L plus one H upon two pi. और जो ये हमारा एल जो है ये हमारा क्या है, ज़ीरो है फॉर एस ऑर्बिटल। अगर आपने पिछली वीडियो देखी हो NEET 2019 की तो उसमें हमने डिस्कस किया था एल की वैल्यू हम कैसे देखते हैं। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ यहाँ पर कि अगर हमारा एस होता है तो उसके लिए एल ज़ीरो होता है, अगर हमारा पी होता है तो एल हमारा वन होता है, डी होता है तो एल हमारा टू होता है, और हमारा अगर एफ होता है तो एल कितना होता है हमारा थ्री होता है हमारा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था कि for S orbital orbital angular momentum is zero, एकदम सही बात है। अगर एल की वैल्यू अगर ज़ीरो है तो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम भी क्या हो जाएगा हमारा, ज़ीरो हो जाएगा। तो ये स्टेटमेंट भी सही हो गई, बट क्वेश्चन में तो रॉन्ग पूछा था तो ये भी आंसर नहीं होगा। फोर्थ क्या दिया है, the value of M for D Z square is zero. चलो इसको भी देख लेते हैं एक बार। डी जेड स्क्वायर की अगर हम बात करें यहाँ पे हम, तो इस तरीके से हमारा डी में फाइव ऑर्बिटल्स हमारे होते हैं डी सब शेल में। तो जो ये होता है ये हमारा होता है D x square minus y square, फिर एक हमारा होता है डी वाई जेड, एक होता है हमारा डी जेड स्क्वायर, एक होता है हमारा यहाँ पर डी एक्स जेड और एक हमारा होता है डी एक्स वाई। तो जो डी जेड स्क्वायर होता है उसके लिए वैल्यू फिक्स होती है हमारी कितनी, zero. D x square minus y square या फिर डी एक्स वाई, इनके लिए जो वैल्यू जो फिक्स होती है it is plus minus two. किसी को भी प्लस दे सकते हैं, किसी को भी माइनस दे सकते हैं। और जो बचा हुआ हमारा है डी वाई जेड या फिर डी एक्स जेड, उसकी जो वैल्यू जो होती है it is plus minus one. तो इसका मतलब डी जेड स्क्वायर का ज़ीरो है, ऑप्शन में वही दिया था कि डी जेड स्क्वायर ज़ीरो है हमारा, तो एकदम सही है, तो मतलब ये भी नहीं हो सकता है हमारा। तो इसका मतलब हमारा इस आंसर क्या हो गया, हमारा इस क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर हुआ। चलिए अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में क्या बोलता है कि match the metal ions given in column one with spin magnetic moments of the ions given in column two and assign the correct code. मतलब कुछ मेटल आयंस दिए गए हैं कॉलम वन में, उनका मैग्नेटिक मोमेंट दिया गया है कॉलम टू में, बस हमें क्या करना है, उनका मिलान करना है, मैच हमें करना है। जस्ट सो सिंपल। देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले हम आयंस देख लेते हैं कौन-कौन से दिए हैं और उनका मैग्नेटिक मोमेंट निकाल लेते हैं और फिर इनको मैच कर लेंगे। तो सी ओ थ्री प्लस सबसे पहले दिया है। चलिए सबसे पहले सी ओ थ्री प्लस की हम बात कर लेते हैं। तो सी ओ थ्री प्लस की बात करने से पहले हमें सी ओ का हमें एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। एटॉमिक नंबर होता है इसका ट्वेंटी सेवन। तो अगर इसकी हम कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लिखें तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two and three d seven. It will be its configuration. But हमें क्या दिया था, सी ओ थ्री प्लस हमें दिया था। तो अगर सी ओ थ्री प्लस अगर हमें दिया है तो इसका मतलब हमें तीन इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं। तो कौन से इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, पहले तो आउटर मोस्ट शेल से निकलेंगे, मतलब पहले तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, उसके बाद थ्री डी वाले में से एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ से चले जाएगा। तो इसका मतलब जो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन जो बचेगी वो क्या बचेगी, one s two, two s two, two p six, three s two, three p six and three d six. अब हमें क्या करना है, मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है। तो मैग्नेटिक मोमेंट का जो फॉर्मूला जो होता है हमारा वो आप सब जानते हैं, अगर किसी को नहीं पता है तो यहाँ पर देख सकता है। मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला होता है root of N N plus two B M. B M क्या होता है, उसकी यूनिट है मैग्नेटिक मोमेंट की, which stands for Bohr magneton. तो अब यहाँ पर एन क्या हमें दर्शा रहा है, यहाँ पर एन हमें बता रहा है यहाँ पे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स।
एन क्या है यहाँ पर आपका? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। तो अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हमें देखने हैं। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स उसी में होंगे जो शेल हमारा इनकम्प्लीटली फिल होगा। तो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सिर्फ एंड वाला ही बस हमारा इनकम्प्लीटली हमें दिख रहा है, क्योंकि थ्री डी में टेन आ सकते हैं, एस में टू और पी में सिक्स। तो एस में टू और पी में सिक्स मतलब कम्प्लीटली फुल है, तो इसका मतलब कोई अनपेयर्ड तो होगा नहीं। तो सिर्फ डी वाले को अब हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो थ्री डी सिक्स हमें दिया गया है। थ्री डी सिक्स अगर हमें दिया गया है तो इसको अगर हम ड्रॉ करें तो इस तरीके से हमारा थ्री डी सिक्स हमारा ड्रॉ होएगा वन टू थ्री फोर फाइव। पहले हमें क्या करना है, पैरेलल स्पिन में करना है, जो अभी हमने जो इससे पहले क्वेश्चन में जो किया है फर्स्ट क्वेश्चन में। उसके बाद सिक्स हमारा ये हो गया। तो इसका मतलब जो हमारे अनपेयर्ड जो हैं ये हमारे चार क्या हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर जो एन की वैल्यू जो हो गई हमारी वो कितनी हो गई, हमारी फोर हो गई। तो अगर एन अगर हमारा फोर हो गया तो इसका मतलब म्यू की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, root of N N plus two, मतलब फोर फोर प्लस टू, तो four plus two is six, six into four is twenty four, तो root twenty four B M. तो सी ओ थ्री प्लस का root twenty four B M आया है। तो कहाँ दिख रहा है C O three plus, fourth option पे हमें दिख रहा है, तो इसके आगे हम क्या लिख लेते हैं, फोर्थ हमारा इसका करेक्ट आंसर है हमारा। अब हम चलते हैं सी आर थ्री प्लस पे। तो अब हम सी आर थ्री प्लस के लिए सबसे पहले वही, हमें पहले सी आर की कॉन्फ़िगरेशन हमें लिखनी पड़ेगी। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी फोर, इसकी जब कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one हो जाता है यहाँ पर। आपको पता होगा ये एक्सेप्शन है क्योंकि थ्री डी फाइव होने के कारण उसकी स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ जाती है। But C R three plus पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अगर आपने वहाँ पर सी आर की कॉन्फ़िगरेशन गलत भी लिख दी है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें तो तीन इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, एक इससे निकलेंगे और दो किससे निकलेगा, इससे। अगर आपने four S two three D four लिख दिया होता बात तब भी वही रहती, बट एक्चुअली हमारा होता सही ये वाली है जो हमने यहाँ पर लिखी है। तो अब जो कॉन्फ़िगरेशन जो हो गई हमारी सी आर थ्री प्लस की वो क्या हो गई, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, तीन इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद यहाँ क्या बच गया, ये थ्री डी थ्री। तो फिर से वही, सिर्फ थ्री डी में ही हमारे अनपेड हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पर, तो थ्री डी थ्री लिख लेते हैं, इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पर। ये हमने फाइव ऑर्बिटल्स बना दिए, तीन इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे हैं, तीनों के तीनों ही क्या हैं, अनपेयर्ड हैं। तो ये हमारे क्या हुए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स।
तो अगर ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हुए तो हमारी एन की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर, थ्री हो गई। तो अगर एन अगर थ्री हो गया तो इसका मतलब जो मैग्नेटिक मोमेंट है mu, it will be root of N N plus two, which means root of three three plus two. तो this implies mu is equal to root fifteen Bohr magneton. चलिए अब सी आर थ्री प्लस के ऊपर देखते हैं कहाँ पर रूट फिफ्टीन लिखा है हमारा। तो रूट फिफ्टीन देखिए कहाँ पर है, फिफ्थ ऑप्शन में लिखा है। तो इसका मतलब सी आर थ्री प्लस किसको करस्पॉन्ड कर रहा है, फिफ्थ को हमारा करस्पॉन्ड कर रहा है। अब आइए हम देखते हैं एफ ई थ्री प्लस को। तो सबसे पहले हमें वही करना है एफ ई थ्री प्लस के लिए। सबसे पहले एफ ई की कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे हम। एटॉमिक नंबर देखो सबका याद होना चाहिए, वन से लेकर थर्टी तक सबको एटलीस्ट, क्योंकि देखो इस क्वेश्चन में भी एटॉमिक नंबर नहीं दिया गया है। तो एफ ई ट्वेंटी सिक्स अगर हमारा है तो इसकी अगर हम कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर फोर एस टू, और फिर हमारा क्या हो जाएगा थ्री डी सिक्स। ये हमारा यहाँ पर एफ ई की हमारी कॉन्फ़िगरेशन हमारी हुई, बट हमें किसकी लिखनी है, एफ ई थ्री प्लस की हमें लिखनी है। तो एफ ई थ्री प्लस है, फिर से तीन इलेक्ट्रॉन हटाने हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कौन से इलेक्ट्रॉन हटेंगे, एक फोर एस वाले और थ्री डी वाले। फोर एस में से दो, थ्री डी में से एक। तो इसका मतलब अब जो कॉन्फ़िगरेशन जो होगी हमारी वो बन जाएगी one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S में से दोनों के दोनों गए, क्या रह गया सिर्फ और सिर्फ थ्री डी फाइव। तो इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फिर से थ्री डी में ही होंगे हमारे, और सब कुछ तो हमारा पूरा फील्ड है। तो थ्री डी फाइव अगर हमारा है तो इसको हम कैसे लिखेंगे, फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हम यहाँ पर दिखा देते हैं। तो इसका मतलब यही हमारे सारे के सारे क्या हो गए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो दीज आर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर एन की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, यहाँ पर फाइव हो गई। तो म्यू हमारा कितना हो जाएगा, root of N N plus two. तो डायरेक्टली फॉर्मूला में अप्लाई करते हैं, five five plus two root of seven into five thirty five, तो root of thirty five B M. चलते हैं ऊपर एफ ई थ्री प्लस को देखते हैं कहाँ पर रूट थर्टी फाइव दिया है हमारा। देखिए सेकंड में दे रखा है, तो इसका मतलब सी हमारा क्या हो गया यहाँ पर, सेकंड हो गया। वैसे हमारा आंसर तो इसी से मैच हो जाएगा अब हमारा, बट फिर भी एन आई टू प्लस को भी हम एक बार देख लेते हैं कि एन आई टू प्लस का हमारा कैसे होगा। तो सबसे पहले वही हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, एन आई की कॉन्फ़िगरेशन लिखनी पड़ेगी। एन आई मीन्स निकल, ट्वेंटी एट होती है उसका एटॉमिक नंबर, तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two and three D eight.
N I two plus लिखना है। अब देखिए सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन निकालने, दो इलेक्ट्रॉन निकालने मतलब सिर्फ और सिर्फ फोर एस वाले में से ही जाएंगे, थ्री डी एट में से कोई इलेक्ट्रॉन नहीं जाएगा। तो एन आई टू प्लस की जो कॉन्फ़िगरेशन जो हो जाएगी वो हो जाएगी हमारी one S two, two S two, two P six, three S two, three P six and three D eight. Unpaired electron देखने हैं, सब कुछ तो फिल्ड है, सिर्फ डी वाला ही इन, इनफिल्ड है, इनकम्प्लीटली फिल्ड है, तो उसी को हमें देखना पड़ेगा। तो फिर से थ्री डी एट के लिए ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे हम। ये हमने ड्रॉ किया, एट इलेक्ट्रॉन से पहले सबको पैरेलल स्पिन में भर दिया, जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन में हमने बात करी थी। उसके बाद फिर क्या करेंगे हम, इनको डबल ही फिल कर देंगे इनको हम यहाँ पर। तो अब हम देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कितने हैं, सिर्फ और सिर्फ टू हैं। तो ये हमारे क्या हो गए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हमारे हो गए। तो एन की वैल्यू यहाँ पर कितनी हो गई हमारी, टू। तो इसका मतलब जो म्यू जो होगा वो root of N N plus two था, तो two, two plus two, it means four into two is eight, तो रूट एट बी एम। अब देखते हैं कौन सा ऑप्शन है ऊपर root of eight B M वाला। तो अगर हम ऊपर देखें रूट एट बी एम हमें कहाँ पे दिख रहा है, फर्स्ट ऑप्शन में। तो एन आई टू प्लस कौन सा हो गया हमारा, फर्स्ट हो गया। तो इसका मतलब हमारा A fourth, B fifth, C second and D first. अब ऑप्शंस मैच करते हैं, कौन सा ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है। पहले में क्या दिया है, ए फोर्थ बी वन, तो वो तो गलत हो गया। सेकंड में ए वन दिया है, फिर से गलत हो गया। थर्ड में क्या दिया है, A fourth B fifth C second and D first, तो इसका मतलब थर्ड हमारा क्या हो गया, करेक्ट आंसर हमारा हो गया। फोर्थ में आप देख सकते हो ए में थर्ड दिया है, फिर से क्या हो गया, गलत हो गया। तो ये हमारे दो क्वेश्चंस आए थे NEET 2018 में। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें and stay tune for the further updates. इसके बाद हम NEET 2017, 16 इन सब की हम बातें करेंगे। Thank you everyone.